हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज का हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक microbiology के अंतर्गत आज हम लोग bacteria की सीरीज स्टार्ट करेंगे, जिसके अंतर्गत सबसे पहला जो हमारा टॉपिक होगा structure होगा bacteria का, क्या इनके Functions होते हैं, साथ में आपको जो है गोल्डन पॉइंट्स भी मिलेंगे जो आपकी नॉलेज को इन्हेंस करेगा। क्लियर है? तो जो फ्रेंड इस चैनल पर पहली बार आए हैं या पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लें, क्योंकि यहाँ आपको नर्सिंग से रिलेटेड ऐसे ही कंटेंट मिलते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट का डिस्कशन करेंगे, ठीक है, इंट्रोडक्शन लेंगे। तो एरन वर्जी जो साइंटिस्ट थे 1829 में जो है bacteria टर्म का यूज़ किया था। क्लियर है? क्रिश्चियन ग्राम ने 1884 में सर्वप्रथम जो है हम लोगों को ग्राम स्टेनिंग टेक्निक के बारे में उन्होंने जो है इंट्रोड्यूस करवाया। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने 1928 में जो है सर्वप्रथम बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन की डिस्कवरी की थी। ठीक, अगला क्या है, जोशुआ लेडरबर्ग। ठीक है, ये जो साइंटिस्ट थे इन्होंने 1952 में सर्वप्रथम जो है हमारी प्लाज्मिड की डिस्कवरी करी थी। क्लियर है? नेक्स्ट हमारा पॉइंट है Vergey's manual of systematic bacteriology. ठीक है, ये क्या था, एक मैनुअल था जो प्रोकैरियोटिक bacteria के टैक्सोनॉमी का जिक्र करता है। टैक्सोनॉमी से मतलब क्या है, bacteria का वर्गीकरण। ठीक है, जिसमें फाइलम, क्लास, ऑर्डर, जीनस ये सारी चीज़ें होती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, टैक्सोनॉमी कहते हैं। इसे 1923 में अमेरिकन बैक्टीरियोलॉजिस्ट थे हमारे डेविड हेनरिक वर्जी द्वारा जो है तैयार किया गया था। ठीक है, यह एक मैनुअल है जो bacteria की आइडेंटिफिकेशन से जो है संबंधित है। ठीक, और इसमें टोटल कितने एडिशंस थे, ठीक है, तो 9 एडिशंस के साथ में जो है इसको पब्लिश किया गया था। क्लियर है? चलिए बात कर लेते हैं डेफिनेशन की। तो bacteria कैसा होता है, प्रोकैरियोटिक है, यूनिसेलुलर है, यूबिक्विटस है और माइक्रोब्स है। ठीक है, प्रोकैरियोटिक से मतलब क्या होता है, ऐसे कोई भी ऑर्गेनिज्म जिनमें cell wall जो है प्रेजेंट होता है। ठीक, ट्रू वॉल, जो ट्रू आपका न्यूक्लियस होता है वो एब्सेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, मेम्ब्रेनस बाउंड जो सेल ऑर्गेनेल्स है, जैसे आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है, तो वो जो है यहाँ पे एब्सेंट होंगे, देखने को नहीं मिलेगा। ठीक, यूनिसेलुलर है, एक कोशिकीय होता है। ठीक, नेक्स्ट क्या हमारा यूबिक्विटस या सूक्ष्म जीव है। यूबिक्विटस का मतलब क्या होता है, सर्वव्यापी, जो सब जगह आपको देखने को मिल जाता है। ठीक, उसको हम क्या कहते हैं, सर्वव्यापी कहते हैं, यूबिक्विटस कहते हैं, और माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। क्लियर है? Bacteria के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं, बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। क्लियर है? Bacteria की खोज जो है सर्वप्रथम डच एक हमारे साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक, काफ़ी फेमस साइंटिस्ट हैं। उन्होंने 1676 में जो है इसकी खोज की थी और उसको क्या नाम दिया, एनिमलक्यूल्स नाम दिया। क्लियर है?
चलिए बात कर लेते हैं हम लोग bacteria के साइज़ की, ठीक है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो bacteria का साइज़ होता है, जो सेल का साइज़ होता है, याद रखिएगा ये यूकैरियोटिक सेल का वन बाई टेंथ पार्ट होता है, यानी कि यूकैरियोटिक से बहुत सूक्ष्म छोटा होता है, ठीक है। वहीं इसका अगर डायमीटर की बात करते हैं तो पॉइंट फाइव से दस माइक्रोमीटर जो है इसका डायमीटर होता है, क्लियर है। स्मॉलेस्ट माइक्रोबैक्टीरिया कौन है? तो याद रखिएगा माइकोप्लाज्मा है आपका, क्लियर। वहीं अगर हम लार्जेस्ट bacteria के साइज की बात करते हैं तो आपका इसमें सबसे जो लार्जेस्ट bacteria होता है थायोमार्गेरिटा मैग्निफिका होता है, जिसकी लंबाई कितनी होती है, दो सेंटीमीटर होती है। वहीं अगर हम सेकंड लार्जेस्ट की बात करते हैं तो याद रखिएगा एपिलोपिस सीएम फिसलोनी जो होता है ये bacteria, ये इसकी जो लंबाई होती है पॉइंट जीरो सेंटीमीटर होती है, ठीक है। ये सेकंड लार्जेस्ट bacteria है, क्लियर है। एक बार मैं फिर से आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, जो थायोमार्गेरिटा मैग्निफिका है इसकी लंबाई दो सेंटीमीटर होती है, ये सबसे लंबा होता है, क्लियर है। और जो सेकंड लार्जेस्ट जो bacteria होगा याद रखिएगा एपोलॉपिस सीएम फिसल सोनी है, ठीक है। इसका लंबाई कितना होता है, पॉइंट जीरो सेंटीमीटर जो है आपको इसकी लंबाई देखने को मिलेगी। चलिए बात कर लेते हैं शेप की। तो bacteria के जो है चार शेप्स यहाँ देखने को मिलते हैं। सबसे पहला क्या होता है हमारा कोकस। कहीं भी वर्ड अगर कोकस लग जाए तो उसका मतलब क्या होता है, स्फीरिकल, यानी कि गोली है। हिंदी में क्या कहते हैं हम लोग उसको, गोली, यानी कि कोई गोला, ठीक, गोले के आकार का। तो ये जो कोकस के विभिन्न यहाँ पे जो है आपके फॉर्म देखने को मिलेंगे। जैसे पहला हमारा है मोनोकोकस, ठीक है, जब कोकस कितना हो, एक हो, ठीक है, जैसे कि यह मोनोकोकस हो गया, ये हमारा डिप्लोकोकस हो गया, ठीक, ये हमारा जो है टेट्राड हो गया, क्लियर है, ठीक है। स्टेफिलो, कहीं भी अगर वर्ड स्टेफिलो आ जाए तो स्टेफिलो का मतलब क्या होता है, बंचेस, ठीक है, यानी कि अंगूर के गुच्छों के समान जो है यहाँ पे आपको structure देखने को मिलेगा, क्लियर है। तो यहाँ पे स्टेफिलोकोकस है, ये हमारा ये रहा, ठीक है। अगला क्या है, स्ट्रेप्टो। तो कहीं भी अगर स्ट्रेप्टो वर्ड लग जाए तो स्ट्रेप्टो का मतलब क्या होता है, चैन लाइक, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये चैन जैसी जो है structure बन रही है, तो उसको हम क्या कहेंगे, स्ट्रेप्टोकॉकस कहेंगे। अगला क्या हमारा सरसीनी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। सरसीनी क्या होता है, ये ऑक्टेट होता है, ठीक। आप ये फिगर में देख रहे हैं, ये हमारा सरसीनी, चार आगे की तरफ सेल्स होंगी, ठीक, और चार जो है वो पीछे की तरफ होंगी। तो इस प्रकार कितने हो गए टोटल, ऑक्टेट बन जाएगा आपका, क्लियर है। अगला है हमारा वैसिलस, ठीक है। तो वैसिलस का मतलब क्या होता है, रॉड शेप, ठीक है। तो इसके भी जो है विभिन्न रूप देखने को मिल जाएगा आपको। एक है मोनोवैसिलस, ठीक है, जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, ये हमारा क्या है, मोनोवैसिलस है, ठीक है। नेक्स्ट क्या हमारा डिप्लो डिप्लोबैसिलस, जब दो जो है दो, दो सेल जो रॉड लाइक है वो आपस में अटैच हो तो डिप्लो वैसिलस बन जाता है, ठीक है। इसी प्रकार स्ट्रेप्टोबैसिलस, तो अभी जैसे कि मैंने आपको बताया स्ट्रेप्टो का मतलब क्या होता है, चैन लाइक, ठीक है। तो आप ये देखिए यहाँ पे चैन जैसी बन रही है ये, ठीक। नेक्स्ट क्या हमारा कोकोबैसिलस, ठीक ठीक। कोकोबैसिलस क्या है, मतलब वैसिलस रॉड शेप तो होगा लेकिन कैसा होगा, वो थोड़ा सा गोलीय होगा, ठीक है। तो जैसे कि आप ये देख रहे हैं ये हमारा कोकोबैसिलस हो गया। अगला क्या है, पैलिसेड, ठीक है। तो पैलिसेड जो होता है वो फेंस लाइक structure होता है, जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं ये होता है। फेंस लाइक क्या मतलब होता है, जिसको हम हिंदी में कहते हैं बाड़ा, ठीक है। आपने देखा होगा खेतों में, खेतों के चारों ओर जो हम लोग तार लगा देते हैं जिससे कोई भी जो पशु होते हैं, ठीक है, या जंगली जानवर है, वो खेत को नुकसान नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो कांटे जैसे जो हम लगा देते हैं तो उसको क्या कहते हैं, फेंस लाइक स्ट्रक्चर कहते हैं। क्लियर है, हिंदी में उसको बाड़ा कहते हैं। तो आप ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल एकदम उसी टाइप का स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, ये होता है पैलिसेड स्ट्रक्चर। क्लियर है। चलिए अगला है हमारा विब्रियो। तो ठीक है, विब्रियो का मतलब क्या होता है, कॉमा शेप, ठीक है। तो ये देखिए फिगर में कॉमा के आकार के होते हैं bacteria. क्लियर है। अगला है हमारा स्पाइरल bacteria, जिसको हम कॉक स्क्रू फॉर्म कहते हैं। ये दो रूपों में पाया जाता है, याद रखिएगा, एक होता है स्पाइरलम, दूसरा होता है आपका स्पायरोकीट होता है, ठीक है। दोनों में बेसिक अंतर ये होता है, तो याद रखिएगा जो स्पाइरलम होता है वो कम ट्विस्टेड होगा, जबकि आपका स्पायरोकीट जो होता है बहुत ज़्यादा ट्विस्टेड होगा। क्लियर है, ये दो बेसिक अंतर है, याद रखिएगा। चलिए अब हम अदर फॉर्म की बात करते हैं। तो जैसे कि फिलामेंटस है, तो यहाँ पे आपको जो है फिलामेंट देखने को मिलेंगे, इसका एग्जाम्पल याद रखिएगा, ठीक है। ये आपका फिलामेंटस है, कैंडिडेटस सेवेजेला है, ठीक है। अगला है हमारा स्टार शेप, जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं ये स्टार शेप में होगा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल याद रखिएगा, स्टेला ह्यूमोसा या स्टेला वैक्यूलेटा है, ठीक। अगला क्या है, रेक्टेंगुलर, तो ये जो है रेक्टेंगुलर फॉर्म में होगा, एग्जाम्पल याद रखिएगा, हेलोफिलिक bacteria है। क्लियर। अगला है हमारा प्लूमॉर्फिक, तो याद रखिएगा जहाँ पे प्लू वर्ड लग जाता है वहाँ ऐसा कोई भी स्ट्रक्चर जो अपने आकार और शेप एंड साइज़ को जो है बदलते हैं, ठीक। तो ऐसे bacteria जो अपने शेप एंड साइज़ को बदलते रहते हैं उनको हम क्या कहते हैं, प्लूमॉर्फिक bacteria कहते हैं। एग्जाम्पल याद रखिएगा, माइकोप्लाज्मा है। चलिए बात करते हैं हम अपेंडेजेस के, ठीक है। तो अपेंडेजेस का मतलब क्या होता है, कोई भी एक्स्ट्रा ऑर्गन्स, ठीक है, उपांग कहते हैं हिंदी में इसको हम, ठीक है। तो यहाँ आपको कुछ एक्स्ट्रा ऑर्गन्स जो है देखने को मिलेंगे, जैसे याद रखिएगा इनमें एक्स्ट्रा ग्रोथ जैसे आपका स्टॉक, हाइफा या बड जो है आपको देखने को मिलता है। क्लियर है। जैसे आपकी फिगर में देख रहे हैं, देखिए ये हमारी जो है स्टॉक हो गई है, ठीक। और hold fast, hold fast cells क्या होती हैं, याद रखिए होल्ड फास्ट सेल्स वो होती हैं जो किसी अटैच, किसी सरफेस से जो है अटैच हो जाती हैं, ठीक है, अटैचमेंट के लिए होता है। तो पर्टिकुलर ऑर्गन को हम क्या कहते हैं, होल्ड फास्ट सेल्स कहते हैं। अगला क्या है, हाइफा। हाइफा क्या होता है, ये एक जो है एक स्मॉल आउटग्रोथ होती है जो कि सेल से निकलती है। क्लियर है, जिसको हम बोल सकते हैं कुछ स्पेशल टाइप की, जैसे आपने देखा होगा स्प्राउट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, स्प्राउट जैसे, तो उसको हम क्या कहेंगे, हाइफा कहते हैं। अगला क्या है, बड, ठीक है, ये आउटग्रोथ होती है सेल की, ठीक है, जो वेजिटेटिव सेल से निकलेगी, तो उसको हम क्या कहते हैं, बड, हिंदी में क्या कहते हैं, कलिका। एग्जाम्पल याद रखिएगा इसका, हाइपोमाइक्रोबियम और दूसरा क्या है, रोडोमाइक्रोबियम। चलिए अगला बात करते हैं हम लोग ट्राइकोम की, ठीक है। तो ट्राइकोम का जो होगा यहाँ पे चैन लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल याद रखिएगा, थायोथ्रिक्स निविया, क्या, थायोथ्रिक्स निविया, ठीक है। अगला क्या हमारा फ्यूजीफॉर्म, जो फ्यूजीफॉर्म होता है वो स्पिंडल जैसी संरचना बनाता है, ठीक, एग्जाम्पल याद रखिएगा फ्यूजोबैक्टीरियम नेक्रोफोरम, ठीक है। अगला हमारा सीथेड, तो शीथेड जैसे नाम से स्पष्ट है कि इसके चारों जो है ये शीट से कवर रहता है, शीट से कवर रहेगा। एग्जाम्पल याद रखिएगा लैप्टोथ्रिक्स और कोलोनोथ्रिक्स।
चलिए बात करते हैं हम लोग अल्ट्रा स्ट्रक्चर की, ठीक है। bacteria के सूक्ष्म संरचना के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहला हमारा है इसका पार्ट कैप्सूल या ग्लाइकोकैलिक्स, ठीक है। जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, ये जो पर्पल कलर का है ये हमारा क्या है, कैप्सूल है, ठीक। तो कैप्सूल जो होती है आउटर मोस्ट थिक लेयर है, रिजिड और फ्लेक्सिबल होती है, ठीक। यह जो है पॉलीसेकेराइड या पॉलीपेप्टाइड या फिर दोनों से जो है मिलकर बनी होती है, क्लियर है। वहीं अगर हम बात करते हैं कंपोजिशन की, तो इसमें 98% जो है आपको वाटर देखने को मिलेगा और 2% जो रिमेनिंग है वो ग्लाइकोप्रोटीन होगी, क्लियर है। चलिए बात कर लेते हैं कैप्सूल के फंक्शन की। तो ये जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट होता है, ठीक है, या एंटीबायोटिक्स होता है, तो ये उससे जो है इसकी प्रोटेक्शन प्रदान करेगा, क्लियर। ये स्टिकी नेचर होती है, यानी कि चिपचिपा होने के कारण, ठीक है। जब ये चिपचिपा होता है तो क्या होता है कि आधा सरफेस से जो है आसानी से अटैच हो जाती है, क्लियर है। ये bacterial cell में जो है न्यूट्रिएंट को बाहर नहीं निकलने देती क्योंकि काफ़ी थिक और रिजिड होती है, है ना। ये ह्यूमन में जो है डिजीज़ कॉज करती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए अगला पार्ट है हमारा cell wall, ठीक है। तो आप देख रहे हैं जैसे कि फिगर में कैप्सूल के नीचे की ओर जो है हमारा cell wall स्थित होता है, क्लियर है। तो फर्स्ट पॉइंट यही लिखा है कि यह जो है कैप्सूल के अंदर की तरफ स्थित होती है, थिक होती है, रिजिड होती है और ग्रैनुलर होती है। ग्रैनुलर का मतलब कणिका में, जब आप उसको टच करोगे तो कैसे आपको लगेगा, खुदरा खुदरा सा लगेगा, ठीक है। तो ग्रैनुलर होता है। यह जो है पेप्टाइडोग्लाइकन या म्यूको पेप्टॉइड की जो है बनी होती है, क्लियर, ठीक है। अगर हम पेप्टाइडोग्लाइकन की बात करते हैं तो याद रखिएगा जो पेप्टाइडोग्लाइकन है आपका एन एसिटिल ग्लूकोसामीन जिसको नाक कहते हैं शॉर्ट में, और आपका एन एसिटिल म्यूरामिक एसिड जिसको हम नाम कहते हैं, और प्लस जो है आपको 4 से 5 एमिनो एसिड की जो है यहाँ पे पॉलीपेप्टाइड चेन देखने को मिलती है, ठीक है। तो जो ये एमिनो एसिड होती है याद रखिएगा प्रो, आपका पोरिन प्रोटीन होता है। कौन सा होता है? पोरिन प्रोटीन होता है। तो इन तीन चीज़ों से जो है हमारा पॉलीपेप्टाइडोग्लाइकन का फॉर्मेशन होता है, या हम इसको कह सकते हैं ये कंपोजिशन होता है, क्लियर। तो एक बार मैं फिर से आपको कंपोजिशन बता दे रहा हूँ कि पेप्टाइडोग्लाइकन किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है। पहला आपका नाग जिसको मैंने एन एसिटिल ग्लूकोसामीन कहा था, दूसरा हमारा नाम होता है जिसको हमने एन एसिटिल म्यूरामिक एसिड कहा था, और जो तीसरा होता है जिसे प्रो, पोरिन प्रोटीन यानी कि 4 से 5 जो एमिनो एसिड की जो चेन होती है, पॉलीपेप्टाइड चेन जो होती है, ठीक, उनसे मिलकर ये बना होता है, क्लियर है। चलिए बात कर लेते हैं फंक्शन की। तो ये सेल को जो है प्रोटेक्शन और डेफिनेट शेप प्रदान करेगा, ठीक है। पोरिन जो प्रोटीन होती है ये सॉलिड्स के डिफ्यूज़न में हेल्प करेगी, क्लियर है। दूसरा bacteria को ये आइडेंटिफिकेशन करता है, ठीक है, जो दूसरे bacteria हैं, ठीक, उनको ये आइडेंटिफिकेशन करेगा, क्लियर है। इनके cell wall में जो है मैग्नीशियम आयन पाया जाता है जो टिकोइक एसिड से बाइंड होकर bacteria को थर्मल इंजरी से प्रोटेक्ट करता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा।
चलिए बात करते हैं, हमारा अगला पार्ट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ये सेल मेम्ब्रेन के अंदर की स्थित होती है, जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, ये हमारा जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, ठीक। कैसा होता है? थिन है, इलास्टिक है, सिलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन होती है। सिलेक्टिव परमेबल का मतलब होता है अर्धपारगम कहते हैं हिंदी में इसको, ठीक है, यानी कि चुनिंदा पदार्थों को ही सेल से अंदर या बाहर आने देती है, ठीक। तो ऐसी जो मेम्ब्रेन होगी वो कैसी होती है आपकी? सिलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन कहलाती है। क्लियर है, ठीक है। अब हम बात करते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो याद रखिएगा जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है फास्फोलिपिड बाइलेयर की बनी होती है, ठीक है। फास्फोलिपिड बाइलेयर देखिए यहाँ पे बाइलेयर का मतलब होता है दो लेयर, ठीक, यानी कि फास्फोलिपिड की यहाँ दो लेयर देखने को मिलेगी। आप फिगर में देख रहे हैं, देखिए एक ये लेयर हो गई हमारी, ठीक, और दूसरी नीचे लेयर होती है, ठीक। तो ये फास्फोलिपिड बाइलेयर होगी। क्लियर। प्रोटीन है तो प्रोटीन जो है यहाँ पे दो प्रकार की प्रोटीन देखने को मिलती है, एक जो है पेरिफेरल, दूसरी इंटीग्रल। क्लियर है। पेरिफेरल का मतलब होता है चारों तरफ और इंटीग्रल का मतलब होता है बीच बीच में जो है फास्फोलिपिड जो बाइलेयर उनके बीच बीच में आपको जो प्रोटीन देखने को मिलती है तो उसको हम इंटीग्रल प्रोटीन कहते हैं, ठीक। और किससे मिलकर बनी होती है? कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट के भी यहाँ दो फॉर्म होंगे, एक आपका ग्लाइकोलिपिड होता है, दूसरा आपका ग्लाइकोप्रोटीन होता है। क्लियर है। चलिए वहीं बात करते हैं कि जो फास्फोलिपिड होते हैं तो याद रखिएगा फास्फोलिपिड का जो स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल माचिस के तिल्ली के समान होता है, ठीक। कैसा? जैसे देखिए यहाँ पे ये, ये आपका हेड हो गया और दूसरा आपका टेल पार्ट हो गया, ठीक है। जो हेड पार्ट होता है याद रखिएगा फॉस्फेट ग्रुप का बना होता है और कैसे नेचर में होता है? हाइड्रोफिलिक नेचर का होता है। हाइड्रो का मतलब क्या होता है? पानी, वाटर, ठीक है। और फिलिक अगर कहीं भी वर्ड लग जाए उसका मतलब क्या होता है? लवर, ठीक है। यानी कि ये किसको और अट्रैक्ट, ये किसको आप अट्रैक्ट करेगा? पानी को अट्रैक्ट करेगा। क्लियर है। चलिए बात करते हैं टेल पार्ट की। तो टेल पार्ट अभी जैसे कि मैंने आपको फिगर में समझाया था फैटी एसिड का बना होता है, ठीक। और नेचर में कैसा होता है? ये हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। हाइड्रो का मतलब पानी और फोबिक का मतलब डरना, यानी कि ये क्या है? पानी से डरेगा, यानी कि पानी को रिपल करेगा, ठीक है। चलिए रेस्पिरेशन के लिए जो है इनमें स्पेशल प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला पार्ट है हमारा flagella, ठीक है। तो flagella जो होता है याद रखिएगा मूवमेंट और लोकोमोशन के काम में आता है, ठीक है। लॉन्ग होता है, थिन होता है और हेलिकल होता है, ठीक। प्रत्येक फ्लैजिलम का अगर हम डायमीटर की बात करते हैं तो याद रखिएगा 20 से 30 माइक्रोमीटर जो लंबाई होती है याद रखिएगा 15 माइक्रोमीटर तक होती है। चलिए बात करते हैं अगला पॉइंट हमारा, प्रत्येक फ्लैजिलम के तीन पार्ट्स होते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, याद रखिएगा। एक आपका होता है फिलामेंट, दूसरा होता है हुक, ठीक है। ये आपका जो हुक होगा याद रखिएगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर होगा, और तीसरा जो पार्ट होता है वेसल बॉडी होता है, ठीक है। ये जो है बेसल बॉडी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर की स्थित होता है। क्लियर है।
तो कौन-कौन से तीन पार्ट हैं? एक आपका फिलामेंट हो गया, ठीक, दूसरा आपका हुक हो गया जो कि आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर की स्थित होगा। अगर हम इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाएं तो कैसे बनाएंगे, ये देखिए इस टाइप का है, जैसे है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो आप देख रहे हैं कि आउटर स्ट्रक्चर कौन-कौन से, एक तो आपका फिलामेंट हो गया, दूसरा आपका हुक हो गया, और तीसरा जो बेसल बॉडी होता है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर की ओर स्थित होती है। क्लियर। अब यहाँ पे देखिए ध्यान से कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर वाला जो पार्ट है जिसको हमने बेसल बॉडी कहा है, इसमें चार प्रकार की रिंग्स होती हैं। एक आपकी रिंग एल रिंग होगी, दूसरी आपकी पी रिंग होती है, तीसरी आपकी एम एस रिंग और चौथी आपकी सी रिंग होती है। क्लियर। अब हम इन रिंग एक एक करके इन सारी रिंगों को देखेंगे। क्लियर। तो सबसे पहला हमारा क्या है, एल रिंग है। Outer ring anchored in the lipopolysaccharide layer and found in gram positive bacteria. याद रखिएगा जो एल रिंग है वो ग्राम पॉजिटिव bacteria में पाया जाएगा। दूसरी बात, जो ये एल रिंग होती है वो किस में धसी होगी, एंकर किस में फंसी होगी, तो याद रखिएगा लिपोपॉलीसैकेराइड की जो लेयर है उसमें ये धसी रहती है। क्लियर है, एल रिंग जो होगी। अगला है पी रिंग, ठीक है, तो पी रिंग जो है किस में धसी रहती है, याद रखिएगा पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर में धसी रहेगी। ठीक है, जो सी रिंग है वो किस में धसी रहती है, साइटोप्लाज्म में। और जो एम एस रिंग होती है वो किस में एंकर रहेगी, किस में फंसी रहेगी, आपकी साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन में होगी। ठीक है, आप यहाँ पे देख रहे हैं एक वर्ड आया है एंकर्ड। एंकर्ड का मतलब क्या होता है, इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं लंगर। ठीक है, जो, आ, जो जहाँ पानी के जो जहाज़ होते हैं, ठीक है, जब उनको किनारे हम लोग लाते हैं, ठीक, तो पानी के लहरों में ये बह ना जाए तो हम लोग क्या करते हैं, एक जो त्रिशूल टाइप का होता है, ठीक है, तो जिसे हम लंगर कहते हैं, इंग्लिश में उसको एंकर कहते हैं, तो वो डाल देते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो जहाज़ है वो हमारा नहीं बढ़ पाता, क्योंकि ज-, जो लंगर होता है वो क्या होता है, फंसा लेता है, फंस जाता है किसी पर्टिकुलर स्थान पे। ठीक है, अगला है ग्राम पॉजिटिव bacteria में, याद रखिएगा बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो ग्राम पॉजिटिव bacteria होते हैं इनमें केवल दो रिंग आपको देखने को मिलेगी, एस और एम, जबकि ग्राम नेगेटिव bacteria में जो है चारों प्रकार की आपको रिंग देखने को मिलेगी, यानी कि एल, पी, एम एस और सी। ठीक है, प्रत्येक जो फ्लैजिलम होती है याद रखिएगा फ्लैजिलिन प्रोटीन की बनी होती है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारा अगला जो, अ, पार्ट है फिम्ब्री या पिली। ठीक है, फिम्ब्री और पिली। तो जो फिम्ब्री होता है याद रखिएगा और पिली, इन दोनों को मैंने डिफरेंस के साथ में आपके सामने, आ, जो है शो किया है, साथ में डिफरेंस भी हो जाएगा और आपका साथ में आप उसके बारे में स्ट्रक्चर भी, उसका एनाटॉमी भी लिख सकते हैं। ठीक है, एनाटॉमी और फंक्शन भी लिख सकते हैं। तो दोनों को जो है हम लोग कंपेरिजन वाइज करते हुए स्टडी करेंगे। तो सबसे पहला फिम्ब्री है। ठीक, तो फिगर में देखिए पहले, फिर इसके बाद हम लोग डिफरेंस को समझेंगे। फिम्ब्री, ठीक है, देखिए ये जो आप रेड कलर में देख रहे हैं, ठीक है, जो चारों तरफ फैली हैं, ठीक, ये होता है फिम्ब्री। ठीक, और वहीं पिली आप देख रहे हैं तो ये जो येलो कलर की है वो क्या है, हमारी पिली है। ठीक है, चलिए अब आपने structure समझ लिया, तो अब हम आपको जो है डिफरेंस करके इसको स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले फिम्ब्री, फिम्ब्री कैसे होते हैं? टिनी और थिन होते हैं, जबकि जो पिली होते हैं वो हेयर लाइक होंगे और थिक होंगे। क्लियर है। दूसरा अंतर क्या है? कंसिस्ट ऑफ फाइब्रिलिन प्रोटीन। जो फिम्ब्री होती है वो फाइब्रिलिन प्रोटीन की बनी होती है, और वहीं अगर पिली की बात करते हैं तो ये पिलिन प्रोटीन की बनी होती है। ठीक, चलिए अगला पॉइंट है शॉर्टर देन पिली। ठीक, तो ये जो होते हैं वो पिली से छोटे होते हैं, जैसे कि आप फिगर में देख भी रहे हैं, पिली हमारी बड़ी है और फिम्ब्री हमारी छोटी है। ठीक, वहीं अगर लॉन्गर देन फिम्ब्री, अगर हम पिली की बात करते हैं तो ये जो है आपका फिम्ब्री से बड़े होते हैं। क्लियर है। अगला पॉइंट है found in gram positive and gram negative bacteria. ठीक, जो फिम्ब्री होती है याद रखिएगा ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों ही bacteria में पाए जाते हैं, जबकि वहीं अगर पिली की बात करते हैं तो ये केवल और केवल ग्राम नेगेटिव bacteria में पाए जाएंगे। ठीक, वहीं अगर हम फिम्ब्री के फंक्शन की बात करते हैं तो स्पेशलाइज्ड फॉर अटैचमेंट। ठीक है, तो फिम्ब्री क्या होता है, इनका काम क्या होता है, किसी भी सरफेस से ये अटैच होने का काम करती हैं। ठीक है, उससे जुड़ जाती हैं। वहीं अगर हम पिली की बात करते हैं तो स्पेशलाइज्ड फॉर बैक्टीरियल कंजुगेशन। ठीक है, ये जो है कंजुगेशन का, कंजुगेशन का मतलब क्या होता है, जब दो सेल्स आपस में अटैच होती हैं, ठीक है, तो ये कंजुगेट होती हैं वहाँ पे। ठीक है, तो कंजुगेशन के काम में जो है पिली का होता है। ठीक है, अभी हम आपको जब इसका रिप्रोडक्शन पढ़ाएंगे, ठीक है, तो वहाँ पे जो है कंजुगेशन के बारे में आपको क्लियर किया जाएगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं हम लोग अब अगला पार्ट हमारा साइटोप्लाज्म है। ठीक है, तो साइटोप्लाज्म कैसा होता है, थिक है, एक्वस है, जिसमें आपको 80% जो है 80% वाटर देखने को मिलेगा, और कैसा होता है, सेमी ट्रांसपेरेंट होता है। क्लियर है। इसमें जो है राइबोसोम्स होंगे, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सत्तर एस प्रकार के होंगे। कौन से, सेवेंटी एस प्रकार के होंगे, और सेवेंटी एस को हमें मालूम है, हमने दो सब यूनिट में इसको तोड़ के रखा है, एक आपका फिफ्टी एस होता है, दूसरा आपका थर्टी एस सब यूनिट होता है। Clear. And all cell inclusions, ठीक है, और उसमें जो इसके अतिरिक्त साइटोप्लाज्म में राइबोसोम्स के अतिरिक्त कुछ आपको सेल इंकल्सन्स भी मिलेंगे, जैसे कि आपका ग्लाइकोजन है। ठीक है, सेल इंकल्सन का मतलब क्या होता है, जो अदर पार्ट्स होते हैं। ठीक, पॉलीबीटा हाइड्रोक्सीब्यूटरेट ग्रेन्यूल्स, ठीक है, सल्फर ग्रेन्यूल्स, ठीक, अगला क्या हमारा वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स है। ठीक, first reported in Spirillum volutans bacteria. जो वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल है सबसे पहले किस में रिपोर्ट किया गया था, तो याद रखिएगा bacteria का नाम है स्पाइरिलम वॉल्यूटेंस bacteria में। ठीक, अगला पॉइंट है इसमें जो है फॉल्स न्यूक्लियस पाया जाता है। फॉल्स का मतलब क्या होता है, जो न्यूक्लियस होता है वो आपका ट्रू न्यूक्लियस नहीं होगा। ठीक है, तो ऐसे न्यूक्लियस को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोइड कहते हैं। ठीक, न्यूक्लियोइड को याद रखिएगा जीनोफोर, नेक्ड न्यूक्लियस या इंसिपिएंट न्यूक्लियस के नाम से भी जानते हैं। नेक्ड न्यूक्लियस इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके न्यूक्लियस के चारों जो है आपको पहली बात तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देखने को नहीं मिलेगी, एब्सेंट होती है। इंसिपिएंट इसलिए कहते हैं, इसको हिंदी में कहते हैं आदि प्रकार का, यानी कि बहुत पुराने ज़माने का, प्राचीन टाइप का। क्लियर है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग कंपोजिशन की। तो जो न्यूक्लियस का जो कंपोजिशन होता है सिक्सटी परसेंट इसमें डीएनए होगा, थर्टी परसेंट आरएनए होगा और टेन परसेंट जो है आपको प्रोटीन देखने को मिलेगी।
अब वो भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस प्रोटीन में आपको हिस्टोन जो प्रोटीन होगी वो एब्सेंट होती है। चलिए बात करते हैं हम लोग मीजोसोम के। जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, ये हमारा क्या है, मीजोसोम है, ठीक है। ये येलो कलर का क्या है, ये जैसे ये है, इसको हम मीजोसोम कहते हैं। क्लियर है। तो यह प्लाज्मा मेम्ब्रेन के इन्वेजिनेशन से बनी होती है, ठीक है, इन्वेजिनेशन से, यानी कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है अंदर की ओर क्या होती है, अंतर्वलित हो जाती है, ठीक है। हिंदी में इसको क्या कहते हैं, अंतर्वलन, ठीक है, यानी कि अंदर की ओर फोल्डिंग हो जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, मीजोसोम कहते हैं। क्लियर है। यह जो मीजोसोम होता है, याद रखिएगा, सेलुलर रेस्पिरेशन में हेल्प करती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक। मीजोसोम को माइटोकॉन्ड्रिया ऑफ bacterial cell, ठीक, bacterial cell यानी कि, अ, मीजोसोम को जो है माइटोकॉन्ड्रिया, bacterial cell का माइटोकॉन्ड्रिया भी कहते हैं, ठीक, या इसको कॉन्ड्रियोइड्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो अभी हमने यहाँ पे देखा कि जो मीजोसोम होता है उसको दो नामों से जाना जाता है, एक जो है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया ऑफ bacterial cell, दूसरा हमारा कॉन्ड्रॉइड्स, ठीक। तो इनके नाम से भी जो है हम लोग मीजोसोम को जानते हैं, ठीक। It receives DNA during conjugation. जब कंजुगेशन होता है, दो bacteria जब आपस में कंजुगेशन करते हैं तो इनका काम क्या होता है, ये दूसरे bacteria के डीएनए को रिसीव कर लेता है, ठीक। And DNA replicating enzyme, replication enzyme, ठीक है, और ऐसे एंजाइम को भी रिसीव करते हैं जो डीएनए का रेप्लिकेशन करते हैं। रेप्लिकेशन का मतलब क्या होता है, टू कॉपी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है mesosome participate in the formation of septa during a cell division, ठीक है। जब सेल डिवीजन हो रहा होता है तो ये दोनों के बीच में जो है सेप्टा का फॉर्मेशन करता है। सेप्टा क्या होता है, एक, अ, दोनों के बीच में एक मिडिल लाइन होती है, उसको हम क्या कहते हैं, सेप्टा कहते हैं, ठीक है। जैसे हमारी नोज होती है, ठीक, जैसे नोज के बीच में क्या एक सेप्टा बना हुआ है जो दो कंपार्टमेंट में डिवाइड करती है। क्लियर है। आशा करता हूँ कि टॉपिक को आपको अच्छा लगा होगा, एक एक पॉइंट समझ में आ गया होगा। यदि आपको ये टॉपिक अच्छा लगा है तो उसे लाइक ज़रूर किया करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और, अ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। क्या होता है, आपके सब्सक्राइब करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है, अच्छा लगता है कि आपके लिए मैं इसी प्रकार के अच्छे से अच्छा कंटेंट बना सकूं। तो चलिए अगले, अ, टॉपिक की हम लोग, अ, डिस्कशन करेंगे, जिसमें अंत-, जिसके अगले वीडियो में हम आपको जो है bacteria के क्लासिफिकेशन के बारे में बताएंगे। क्लियर है।